Hello friends, welcome back to the CarDirector channel. आज हम बात करेंगे अपडेटेड रेनो गाड़ी के बारे में, काइगर। फर्स्ट जनरेशन मॉडल आप ये देख रहे हैं जो मिलेगा आपको turbo petrol and petrol engine option के साथ। अब आपको दोनों इंजन मिलते हैं B S six stage two compliant. यहाँ पे मिलते हैं आपको टोटल 19 वर्जन। शुरू होता है सात लाख चालीस हज़ार रुपये से लेके तेरह लाख दस हज़ार रुपये तक on road price New Delhi. ये जो आप सामने मॉडल देख रहे हैं टॉप मॉडल RXZ जो अवेलेबल है टर्बो CVT या टर्बो मैनुअल के साथ। ये है टर्बो मैनुअल डुअल टोन जो पड़ेगा आपको on road eleven lakh ninety five thousand rupees का। कई सारे सेफ्टी फीचर्स अब आपको स्टैंडर्ड मिलते हैं न्यूली updated kiger के साथ। ऐसी दिखती है इसकी फ्रंट प्रोफाइल लुक। यहाँ पे मिलती है आपको क्रोम इंसर्ट के साथ फ्रंट ग्रिल। ये ग्रिल आपको बेस मॉडल में नहीं मिलती, अदर वेरिएंट्स में अवेलेबल है। ये है टर्बो मॉडल, इसलिए आपको यहाँ पे रेड इंसर्ट मिलता है लेफ्ट हैंड साइड पे। ऊपर है क्रोम इंसर्ट, पीछे मिलेगा आपको रेनो का लोगो। सराउंडिंग मिलती है आपको मैट ब्लैक फिनिश में। ऐसी दिखती है इसकी लोअर ग्रिल। सिल्वर फिनिश में मिलती है आपको यहाँ पे स्किड प्लेट जो मिलेगी आपको टर्बो मॉडल्स के साथ ही। यहाँ पे है इसका towing hook left hand side पे। ऐसी फिनिशिंग मिलती है आपको स्किड प्लेट की। फॉग लैम्प का फीचर नहीं मिलता आपको इधर। यहाँ पे है मैट ब्लैक फिनिश और इधर मिलेंगे आपको tri octa LED pure vision headlamps. यहाँ पे मिलता है आपको रेड इंसर्ट, ये है हाई बीम के लिए, और ये दो हेडलैम्प मिलते हैं आपको लो बीम के साथ। सराउंडिंग मिलती है आपको मैट ब्लैक फिनिश के साथ ही। और यहाँ पे मिलता है आपको इसका एलईडी डीआरएल और नीचे मिलेगा आपको इसका टर्न इंडिकेटर हेलोजन बल्ब के साथ। अंडर इंजन कवर का फीचर नहीं मिलता आपको इधर। एंड सस्पेंशन की बात करें तो आगे मिलेगा आपको MacPherson strut with lower transverse link का सस्पेंशन, पीछे मिलेगा आपको twist beam suspension coil spring के साथ। इतने साइज का मिलता है आपको इसका इंजन बोनेट। यहाँ पे मिलता है आपको एक वॉशर का फीचर इंजन बोनेट पे। दो सिंगल ब्लेड वाइपर्स मिलते हैं। बिग साइज की मिलेगी आपको फ्रंट विंडशील्ड। ये है डुअल टोन मॉडल, इसलिए आपको यहाँ पे रूफ मिलेगी ब्लैक। सनरूफ का फीचर नहीं मिलता आपको काइगर के साथ। ग्लॉसी ब्लैक फिनिश मिलता है आपको इस रूफ पे। सैटिन सिल्वर फिनिश के साथ मिलती है आपको रूफ रेल्स। लोडिंग कैपेसिटी है फिफ्टी के जी की। ए पिलर भी आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश के साथ मिलेगा एंड ओ आर भी आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश के साथ मिलते हैं विद एलईडी टर्न इंडिकेटर, आप देख सकते हैं। एंड इसके दोनों फेंडर पे मिलती है आपको वेरिएंट की बैजिंग। ये है RXZ मॉडल। यहाँ पे मिलता है आपको ब्लैक इंसर्ट। इधर मिलेंगे आपको सिक्सटीन इंच के साथ डायमंड कट अलॉय व्हील्स जो लगते हैं काफ़ी ज़्यादा शानदार। फ्रंट में डिस्क एंड रेयर में ड्रम ब्रेक्स का फीचर मिलता है आपको हर एक मॉडल में, चाहे आप टर्बो मॉडल लें या naturally aspirated petrol engine option. ऐसा मिलता है आपको इसका व्हील। रेनो का लोगो मिलता है आपको रेड इंसर्ट के साथ। ब्रेक कैलिपर्स भी आपको रेड इंसर्ट के साथ मिलते हैं टर्बो मॉडल में। टायर प्रोफाइल की बात करें तो मिलेगा आपको one ninety five by sixty R sixteen radial tubeless tyre, big wheel arches मिलते हैं आपको। मैट ब्लैक फिनिश मिलता है आपको इधर। साइड अंडर बॉडी क्लैडिंग का भी फीचर मिलता है आपको इधर स्टैंडर्ड एंड साइड क्लैडिंग का भी फीचर है। इधर मिलती है आपको टर्बो की एम्बॉसिंग, रेड इंसर्ट भी मिलेगा आपको इधर। इस क्लैडिंग पे लिखा है टर्बो, आप देख सकते हैं कुछ ऐसा डिजाइन मिलता है आपको। ये फीचर मिलता है आपको दोनों side. And piano black finish के साथ मिलेंगे आपको इसके आउटसाइड डोर हैंडल जो लग रहे हैं काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी। बी पिलर मिलता है आपको मैट ब्लैक फिनिश के साथ। एंड सी पिलर की बात करें तो यहाँ मिलेगा आपको glossy black insert. Floating roof effect मिलता है आपको Renault Kiger में।
Shark fin antenna glossy black insert के साथ। यहाँ पे है मैट ब्लैक इंसर्ट इस रेयर स्पॉइलर पे जो बना रहा है इसकी लुक को काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी। इधर भी आपको मैट ब्लैक इंसर्ट मिलेगा और ऐसी दिखती है इसकी complete rear profile look Renault Kiger R X model की। यह है टर्बो मॉडल। बैक साइज की सिल्वर स्किड प्लेट का फीचर मिलता है आपको रेयर बम्पर पे। काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी रेयर प्रोफाइल मिलती है आपको रेनो काइगर के साथ। वारंटी की बात करें तो टू इयर्स या फिफ्टी थाउजेंड किलोमीटर्स की वारंटी मिलती है आपको इधर स्टैंडर्ड, जिसको आप एक्सटेंड भी करा सकते हैं अप टू फाइव ईयर्स और वन लाख किलोमीटर्स डीलर के थ्रू। यहाँ पे मिलती है आपको काइगर की बैजिंग सेंटर सेक्शन में। ऊपर मिलेगा आपको रेनो का लोगो और उसके बीचों बीच मिलेगा आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा जो आता है स्टैटिक गाइडलाइंस के साथ। यहाँ पे मिलता है आपको रियर वाइपर विद वॉशर का feature, rear defogger, high mount stop lamp LED में। और यहाँ पे मिलेगा आपको कुछ ऐसा डिजाइन एलिमेंट रियर विंडशील्ड पे, आप देख सकते हैं। एंड रेनो की बैजिंग मिलती है आपको लेफ्ट हैंड साइड पे। सी शेप के साथ मिलते हैं आपको सिग्नेचर एलईडी टेल लैंप्स जो है स्टैंडर्ड फीचर रेनो काइगर के साथ, चाहे आप बेस मॉडल लें या टॉप मॉडल, काफ़ी शानदार लगते हैं जलने के बाद। यहाँ पे मिलता है आपको कुछ ऐसा black insert in tail lamps पे। एंड राइट हैंड साइड पे मिलती है आपको टर्बो की बैजिंग इस साइड। डुअल टोन में मिलता है आपको इसका रेयर बम्पर। यहाँ पे मिलेंगे आपको तीन रिवर्स पार्किंग सेंसर्स, ये पहला सेंसर, यहाँ पे मिलेगा आपको दूसरा सेंसर और यहाँ पे मिलेगा आपको तीसरा सेंसर और यहाँ पे है रिफ्लेक्टर। एंड टर्बो मॉडल के साथ ही मिलेगी आपको टेल गेट अपनी क्रोम इंसर्ट के साथ, अदर मॉडल्स के साथ अवेलेबल नहीं है। बैक साइज की silver skid plate, front engine and front wheel drive layout मिलता है आपको रेनो काइगर में। लेफ्ट हैंड साइड पे मिलेगा आपको इसका एग्जॉस्ट पाइप। आइए इसका बूट खोल के देखते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन मिलता है आपको इधर एंड स्मार्ट एक्सेस कार्ड से भी आप खोल सकते हैं। इधर मिलता है आपको best in segment boot space. यहाँ पे मिलेगा आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन। 405 लीटर्स का मिलता है आपको यहाँ पे बूट स्पेस जो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है सेगमेंट के हिसाब से। ऐसा दिखता है इसका बूट। बैक साइज की मिलती है आपको यहाँ पे रियर पार्सल ट्रे, कुछ ऐसी फिनिशिंग मिलेगी। लोडिंग लिप की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा हाई मिलती है आपको, भारी सामान को उतारने या चढ़ाने में आपको दिक्कत हो सकती है। यहाँ पे मिलेगा आपको लगेज हुक, लगेज स्लैम का फीचर नहीं मिलता आपको इस बूट में। इधर भी आपको लगेज हुक का फीचर मिल जाता है। Nissan Magnite में मिलता है आपको थ्री थ्री सिक्स लीटर्स का बूट स्पेस, रिव्यू आपको मिल जाएगा ऊपर आई बटन से। और इस फ्लैप को उठाएंगे तो यहाँ मिलता है आपको इसका स्पेयर टायर हर एक मॉडल के साथ। ये है रेड स्टील व्हील, रेशियो मिलता है आपको one sixty five by eighty R fourteen. यही टायर साइज मिलता है आपको हर एक मॉडल के साथ, चाहे आप बेस मॉडल लें या टॉप मॉडल जो आप सामने देख रहे हैं। और इस तरीके से आप रेयर पार्सल ट्रे को हटा सकते हैं। ऐसे दिखता है इसका बूट। अगर आपको और ज़्यादा बूट स्पेस चाहिए तो आप सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट फोल्ड भी कर सकते हैं इस तरीके से। इससे मिल जाता है आपको और ज़्यादा बूट स्पेस। इस तरीके से मिल जाएगा आपको 879 लीटर्स का बूट स्पेस। ह्यूज साइज का बूट स्पेस मिल जाता है आपको। इमरजेंसी एग्जिट का भी फीचर अवेलेबल है रेनो काइगर के साथ। यहाँ पे आपको कोई भी ग्रैब हैंडल का फीचर नहीं मिलता। आइए इस बूट को बंद कर देते हैं। आइए इसका रेयर पैसेंजर डोर खोल के देखते हैं। ऑल ब्लैक डोर पैडिंग मिलती है आपको इधर ग्लॉसी ब्लैक इंसर्ट के साथ। ऐसा दिखता है इसका राइट हैंड साइड का रेयर पैसेंजर डोर। यहाँ पे मिलता है आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश के साथ इनसाइड डोर हैंडल, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे मिलेगा आपको इसका लॉक अनलॉक बटन इस साइड। यहाँ पे भी आपको ग्लॉसी ब्लैक इंसर्ट मिलता है इस डोर पैडिंग पे, जो लग रहा है काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी। और यहाँ पे है हार्ड प्लास्टिक डिज़ाइन के साथ।
इधर मिलता है आपको soft touch material door mounted armrest पे, छोटे साइज़ का डोर माउंटेड आर्मरेस्ट मिलेगा। यूटिलिटी स्पेस, पावर विंडो का स्विच मैट ब्लैक फिनिश के साथ, और यहाँ पे हेयर ट्वीटर के लिए प्रोविज़न, स्पीकर, और यहाँ पे मिलती है आपको दो पॉकेट वन लीटर बॉटल होल्डर के साथ बिग साइज़ की दो पॉकेट मिलेगी, चाइल्ड सेफ्टी लॉक। और ऐसे देखते हैं इसका इंटीरियर। फैब्रिक सीट अपहोल्स्ट्री मिलती है आपको, जो मिलती है आपको रेड स्टिचिंग के साथ। आप देख सकते हैं कुछ ऐसी क्वालिटी मिलती है आपको इन सीट्स की। Under thigh support and side bolstering काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है आपको। आईसोफिक्स साइड माउंट्स का भी फीचर मिल जाता है आपको इधर। ये फीचर मिलता है आपको आर एक्स टी मॉडल से। रियर आर्मरेस्ट का भी फीचर मिल जाता है आपको इधर। यहाँ पे मिलेगा आपको मोबाइल होल्डर एंड दो कप होल्डर। ऐसा कुछ डिज़ाइन मिलता है आपको इस रियर आर्मरेस्ट पे, जो आपको सीट पे भी देखने को मिल जाता है। दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं आपको प्रेस स्टिचिंग के साथ सेकंड रो की सीट पे। मिडल में हेडरेस्ट का फीचर अवेलेबल नहीं है। पच्चीस सौ एम एम का व्हील बेस मिलता है आपको इधर, जो मैग्नाइट के बराबर है। ये है इसका maximum leg space, driver seat बिल्कुल आगे है। एंड मिनिमम लेग स्पेस की बात करें तो आप देख सकते हैं ये है minimum leg space, passenger seat बिल्कुल पीछे है। कुछ इतना हम्प मिलता है आपको मिडल सेक्शन में, जो काफ़ी ज़्यादा कम है। आई गाड़ी के अंदर चलते हैं। बैक पॉकेट का फीचर मिलता है आपको दोनों फ्रंट सीट्स के पीछे। एंड रियर सेक्शन में मिल जाता है आपको एसी वेंट का फीचर। क्रोम एक्सेंट का काम देखने को मिल जाता है आपको इधर। और यहाँ से आप डोर्स को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। ऑल ब्लैक फिनिश के साथ मिलता है आपको ये एसी वेंट। नीचे है ट्वेल्व वोल्ट का पावर एसेसरी सॉकेट, बढ़िया फीचर स्मार्टफोन को चार्ज करने के लिए। एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं आपको for the front row seat. Fix seat belt मिलती है आपको एंड फिक्स्ड ही मिलेंगे आपको grab handle without coat hook. Driver side नहीं मिलता, एक मिलेगा आपको फ्रंट पैसेंजर साइड और एक मिलेगा आपको इधर। रीडिंग लाइट की बात करें तो मिलेगा आपको हेलोजन बल्ब के साथ, जो काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है। ऐसा देखते हैं इसका front dashboard look second row से। ऑल ब्लैक इंटीरियर थीम मिलती है आपको glossy black insert and wooden insert के साथ। ऐसा दिखता है इसका इंटीरियर। आई गाड़ी के बाहर चलते हैं। यह है साइड प्रोफाइल लुक। लेंथ मिलेगी आपको three double nine one, width है one seven five zero, height है one six zero five and wheel base मिलता है आपको ट्वेंटी फाइव हंड्रेड एम एम का। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो मिलेगा आपको two zero five M M, turning radius है फाइव मीटर्स एंड कर्व वेट है one zero one two K G का। निसान मैग्नाइट से कंपेयर करें तो आपको लेंथ तीन एम एम कम मिलेगी, विड्थ भी आपको आठ एम एम कम मिलेगी एंड हाइट आपको मिलती है ज़्यादा तैंतीस एम एम से एंड व्हील बेस है सेम। अपडेटेड मॉडल के साथ आपको कई सारे सेफ्टी फीचर्स स्टैंडर्ड मिलते हैं न्यू काइगर में। एंड इस मॉडल के साथ मिलते हैं आपको four air bags, A B S with E B D, brake assist, I S O fix, electronic stability program, traction control system, tyre pressure monitoring system, hill start assist, reverse parking sensors, reverse parking camera with static guideline display, drive modes, three point A L R seat belts, seat belt reminder with buzzer for driver and co-driver, driver seat belt with pre-tensioner and force limiter, engine immobilizer, speed sensing auto door lock, impact sensing auto door unlock, center locking with smart access card, rear door child safety lock, door ajar, low fuel level, light reminder and key left reminder warning indicator जैसे सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं आपको काइगर के आर एक्स एट मॉडल के साथ। और ऐसे देखते हैं इसके सी शेप में signature LED tail lamps on होने के बाद with turn indicator. Turn indicator मिलेगा आपको हेलोजन बल्ब के साथ। लाइसेंस प्लेट की लाइट्स भी आपको हेलोजन बल्ब के साथ मिलती है रेनो काइगर में।
हाई स्ट्रेंथ स्टील स्ट्रक्चर मिलता है आपको रेनो Kiger के साथ। प्लेटफॉर्म की बात करें तो बनती है Renault Nissan C M F A plus platform पे। इसी प्लेटफॉर्म पे बनती है Renault Triber and Nissan Magnite. C M F stand for common module family. March 2021 में लॉन्च हुई थी Renault Kiger इंडिया में और इसका कोड नेम है H B C. And global NCAP में मिली इसको फोर स्टार की rating for the adult occupancy. Points मिले इसको 12.32 के आउट ऑफ 17 एंड चाइल्ड में मिली इसको टू स्टार की रेटिंग, पॉइंट्स मिले इसको 21.05 के आउट ऑफ 49। और ऐसे देखते हैं इसके एलईडी डीआरएल्स ऑन होने के बाद with turn indicator. DRLs या डे टाइम रनिंग लाइट्स का फीचर मिलता है आपको स्टैंडर्ड Kiger के साथ। ट्राई ऑक्टा डिजाइन के साथ मिलते हैं आपको प्योर विजन हेडलैम्प्स एलईडी में, काफ़ी शानदार लगते हैं ये। पोजीशनिंग की वजह से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया थ्रो मिल जाता है आपको इस हेडलैम्प यूनिट से। आप देख सकते हैं कुछ ऐसी लगती है फ्रंट प्रोफाइल लुक। ये है लो बीम प्रोफाइल इस हेडलैम्प यूनिट की। सराउंडिंग मिलती है आपको रेड इंसर्ट के साथ टर्बो मॉडल में, जो आप देख रहे हैं सामने। ये है लो बीम प्रोफाइल और ये है इसकी हाई बीम प्रोफाइल इस हेडलैम्प यूनिट की। बहुत ही जल्द इसका इलेक्ट्रिक वर्जन भी लॉन्च होने वाला है दिवाली के अराउंड इसी साल। चेन्नई इंडिया में इसकी असेंबली होती है Renault Kiger की और इंडिया से ही कई सारी कंट्रीज में एक्सपोर्ट भी होती है। Nissan Magnite का रिव्यू आपको मिल जाएगा ऊपर आई बटन से अंडर निसान रिव्यूज आप देख सकते हैं। सिंगल टोन में मिलते हैं आपको total five colour options R X Z model में। यह है व्हाइट, ब्लैक, इसके अलावा आपको मिलेगा silver, blue and brown. Dual tone का भी ऑप्शन है, उधर मिलते हैं आपको four colour options R X Z model के साथ। Red with black roof, silver with black roof, blue with black roof and white with black roof. आप कोई भी चूज कर सकते हैं अकॉर्डिंगली। ड्यूल टोन का ऑप्शन मिलता है आपको इस मॉडल के साथ। और इधर मिलेगा आपको smart access card four buttons के साथ। पीछे मिलता है आपको रेनो का logo, lock unlock button, auto foldable O R का फीचर नहीं मिलता आपको इधर। और इस बटन के थ्रू आप लाइट अप भी कर पाएंगे और इसके साथ में मिलता है आपको बूट खोलने का बटन। तो ये सब फीचर्स मिलते हैं आपको। आइए इसका ड्राइवर साइड डोर खोल के देखते हैं। ब्लैक कलर की डोर पार्टिंग मिलती है आपको इधर। ऐसा दिखता है इसका driver side door. Glossy black insert मिलता है आपको डोर पार्टिंग पे, जो आपको इनसाइड डोर हैंडल पे भी देखने को मिल जाता है। कुछ ऐसी फिनिशिंग मिलती है आपको इधर। लॉक अनलॉक बटन मिलता है आपको इस जगह फ्रंट टू डोर्स के लिए। यहाँ पे मिलता है आपको ग्लॉसी ब्लैक इंसर्ट, यहाँ पे मिलता है आपको डिज़ाइन और इधर है soft touch material door mounted armrest पे, बढ़िया फीचर। और यहाँ पे है पावर विंडो के स्विचेस, ऑटो अप या ऑटो डाउन का फीचर मिलता है आपको एंटी पिंच फीचर के साथ। ये बटन्स मिलते हैं आपको इल्यूमिनेशन इफेक्ट के साथ। व्हाइट कलर की इल्यूमिनेशन लाइट मिलती है आपको बटन्स पे। यहाँ से रेयर पावर विंडोज को लॉक कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकली एडजस्ट एंड रिट्रैक्ट कर पाएंगे आप ओ आर वी एम्स को। ट्वीटर का फीचर मिलता है आपको फ्रंट डैशबोर्ड पे और नीचे मिलता है आपको इसका स्पीकर। साथ में है फ्रंट मैप पॉकेट बिग साइज की। चारों डोर्स पे आपको बिग साइज की डोर पॉकेट मिलती है। अम्ब्रेला होल्डर का फीचर नहीं मिलता आपको इधर। यहाँ पे भी आपको ग्लॉसी ब्लैक इंसर्ट मिलेगा। इधर मिलता है आपको मैट ब्लैक फिनिश, कुछ ऐसी फिनिशिंग मिलेगी आपको ग्रैब हैंडल पे। ऐसे देखते हैं इसका इंटीरियर ड्राइवर साइड से। ऑल ब्लैक इंटीरियर थीम मिलती है आपको glossy black insert and wooden insert के साथ। Three spoke electric power steering wheel का फीचर मिलता है आपको इधर। यहाँ पे fabric seat upholstery red stitching के साथ बोल्स्टरिंग आप देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिलती है आपको। डिज़ाइन कुछ ऐसा मिलता है आपको इधर। यहाँ पे मिलेगा आपको ड्राइवर सीट हाइट एडजस्टमेंट का फीचर। इधर मिलता है आपको लीवर एंड रिक्लाइन के मिलेगा आपको इधर लीवर इस साइड। और इधर से कर सकते हैं आप स्लाइड ड्राइवर सीट को। और यहाँ पे मिलता है आपको फ्यूल लिड खोलने के लिए लीवर। ये है इसका हाई बीम एडजस्टर नॉब।
और इसके नीचे प्लेस्ड मिलता है आपको इंजन बोनेट खोलने के लिए लीवर इस साइड। ये इसकी पैडल पोजिशनिंग, क्लच फुट प्रेस या डेड पेडल का फीचर नहीं मिलता आपको इधर। इधर मिलेगा आपको कुछ ऐसा डिज़ाइन एलिमेंट। काफ़ी सारे फीचर्स आपको एक्सक्लूसिव मिलते हैं टर्बो मॉडल के साथ। ये इसका कैबिन लुक, सनरूफ का फीचर नहीं मिलता आपको काइगर में। आगे और पीछे आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट का फीचर मिलेगा और ब्लैक इंटीरियर थीम मिलती है आपको। रूफ लाइनिंग मिलेगी आपको ग्रे फिनिश में। एंड एसी वेंट्स की बात करें तो यहाँ पे भी आपको ग्लॉसी ब्लैक इंसर्ट का काम देखने को मिल जाएगा। नीचे मिलती है आपको क्लीन एयर की एम्बॉसिंग, आप देख सकते हैं यहाँ पे क्रोम एक्सेंट का काम। और इसके नीचे मिलता है आपको हार्ड प्लास्टिक इधर, यहाँ पे है डमी बटन और कोई भी फीचर नहीं मिलता आपको इधर। आई गाड़ी के अंदर चलते हैं। ऐसा कुछ व्यू मिलेगा आपको ड्राइवर सीट से। ये है turbo variant RXZ model का। इलेक्ट्रिक पावर स्टीयरिंग व्हील मिलता है आपको, लेदर रैप नहीं मिलता आपको। यहाँ पे मिलेगा आपको लेदर रैप्ड इसी पार्ट पे रेड स्टिचिंग के साथ। यहाँ पे नहीं है लेदर रैप। थंब कंट्रोल का फीचर मिलता है, रेनो का लोगो, ये इसका हॉर्न, ये बाकी बैजिंग, हॉर्न का साइन मिलता है आपको दोनों साइड। यहाँ पे है glossy black insert overall steering mounted controls के सराउंडिंग में भी। स्टीयरिंग एडजस्टमेंट की बात करें तो टिल्ट वे में ही कर पाएंगे आप, टेलीस्कोपिक अवेलेबल नहीं है। एंड राइट हैंड साइड पे मिलते हैं आपको एमआईडी के कंट्रोल्स इस साइड, और साथ में मिलेंगे आपको क्रूज कंट्रोल इस side. And left hand side की बात करें तो यहाँ मिलेंगे आपको audio and calling controls, voice command का भी फीचर मिल जाता है आपको। इधर मिलेगा आपको एक बटन डेडिकेटेड। यहाँ पे है wiper and washer controls for the front and rear section. यहाँ पे है light indicator controls, fog lamp का फीचर नहीं मिलता आपको इधर। आई गाड़ी को ऑन कर लेते हैं। सेंटर फेशिया पे मिलता है आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन। यहाँ पे मिलेगा आपको सेवन इंच का टीएफटी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है ये। ऐसा मिलेगा आपको इसका कैबिन लुक गाड़ी को ऑन करने के बाद। काफ़ी स्पोर्टी इंटीरियर थीम मिलती है आपको Renault Kiger में। ऐसा मिलता है आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। यहाँ पे मिलता है आपको टेम्परेचर मीटर और इधर मिलेगी आपको टाइम की इन्फॉर्मेशन। नीचे है टोटल नंबर ऑफ किलोमीटर्स, ये इसका speedometer, digital speed, instant fuel economy, outside temperature display और यहाँ पे फ्यूल मीटर और इस साइड है डुअल ट्रिप इन्फॉर्मेशन और कौन सा मोड एक्टिव है ये इधर शो करेगा। एमआईडी को एक्सेस करने के लिए मिलता है आपको स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल, इधर से आप एक्सेस कर पाएंगे कई सारी इन्फॉर्मेशन को। आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर ये fuel economy, instant fuel economy, average भी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। और ये ट्रिप मीटर्स, कई सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाती है। और सर्विस इंटरवल, कब आपको सर्विस करानी है, आप इसको रीसेट भी कर सकते हैं। ब्राइटनेस को आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं इन बटन्स की मदद से। इधर भी ये फीचर मिल जाता है आपको सेटिंग्स में। तो ये सब फीचर्स मिलते हैं आपको इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे। काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है आपको Renault Kiger के साथ। यहाँ पे हार्ड प्लास्टिक, यहाँ पे है ग्लॉसी ब्लैक फिनिश और इधर भी आपको ग्लॉसी इफेक्ट के साथ वुडन टाइप इंसर्ट देखने को मिल जाता है लेफ्ट हैंड साइड पे एसी वेंट। और यहाँ पे मिलेगा आपको ट्वीटर का फीचर डैशबोर्ड पे। थ्री डी साउंड बाय अर्कमीज का फीचर मिलता है आपको इस वेरिएंट के साथ। Total four speakers and two tweeters का फीचर मिलता है आपको। ऐसी कुछ विजिबिलिटी मिलेगी आपको इंजन बोनेट की ड्राइवर सीट से। यहाँ पे कोई भी फीचर देखने को नहीं मिल रहा। इधर है ब्लूटूथ माइक ड्राइवर साइड पे और यहाँ पे है टेम्परेचर सेंसर।
एक रीडिंग लाइट मिलती है आपको आगे भी हेलोजन बल्ब के साथ। आरवीएम मिलता है आपको adjustable day and night. And passenger side sun visor की बात करें तो वैनिटी मिरर का फीचर मिलेगा। दो ग्लव बॉक्स का फीचर मिलता है आपको इधर, बढ़िया feature like Toyota Innova Crysta, काफ़ी बढ़िया स्पेस मिल जाता है आपको इस अपर ग्लव बॉक्स में। एंड लोअर ग्लव बॉक्स की बात करें तो ह्यूज साइज का आपको लोअर ग्लव बॉक्स मिलेगा। कूल इफेक्ट का फीचर मिलता है आपको इधर, काफ़ी सारे कभी होल्स मिलते हैं आपको, काफ़ी बढ़िया स्पेस मिल जाता है आपको इधर like Tata cars. Nissan Magnite में भी आपको अच्छा खासा ग्लव बॉक्स मिल जाता है। रिव्यू आपको मिल जाएगा ऊपर आई बटन से। ऑल ब्लैक फिनिश के साथ मिलते हैं आपको इसी इवेंट। नॉब्स मिलेंगे आपको क्रोम एक्सेंट के साथ। नीचे मिलता है आपको इधर हैजार्ड लाइट का बटन, ये सेंटर लॉकिंग का बटन, मैनुअली रियर डिफॉगर। यहाँ पे है दो dummy buttons. Automatic climate control मिलता है आपको इधर। इधर मिलेगा आपको एडवांस एटमॉस्फेरिक पार्टिकुलेट फिल्टर का फीचर, 2.5 क्लीन एयर फिल्टर का फीचर मिलता है। ये इसकी ब्लोअर स्पीड, मिनिमम टेम्परेचर मिलेगा आपको 19.5 डिग्री का। ऑटोमेटिक एसी मिलता है। इधर से आप कई सारे मोड्स को सेलेक्ट कर सकते हैं। मारुति स्विफ्ट की तरह आपको एसी यूनिट मिलता है Renault Kiger में। इस तरीके से आप इसको ऑफ कर पाएंगे। यहाँ पे मिलता है आपको स्पेस, ये क्रूज कंट्रोल का बटन, साथ में है engine start stop button chrome ring feature के साथ, और साथ में है यूएसबी का पोर्ट, ऑक्स का पोर्ट अवेलेबल नहीं है। और यहाँ पे मिलता है आपको वायरलेस चार्जर का फीचर। ये फीचर मिलता है आपको RXT optional variant के साथ। इधर से आप ऑन या ऑफ कर सकते हैं। इधर मिलती है आपको एलईडी लाइट और यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन है, आप पढ़ सकते हैं। ये इसका 5 speed manual gear box, Xtronic CVT gear box का भी ऑप्शन मिल जाता है आपको टर्बो मॉडल्स के साथ। कुछ ऐसी फिनिशिंग मिलेगी आपको। लेदर इंसर्ट, रेड स्टिचिंग का फीचर मिलता है आपको इधर, आप देख सकते हैं। और यहाँ से आप एलईडी लाइट को ऑन या ऑफ कर सकते हैं, बढ़िया फीचर। उसके पीछे मिलता है आपको मोड्स का बटन। इधर से आपको तीन मोड मिलेंगे। ये है नॉर्मल मोड और ये है स्पोर्ट मोड, कलर भी चेंज हो जाते हैं। एंड तीसरा मिलता है आपको इकोनॉमी मोड या इको मोड। इधर मिलेगा आपको ग्रीन कलर ऑप्शन। तो तीन मोड्स मिलते हैं आपको। स्पोर्ट के साथ मिलेगा आपको रेड, नॉर्मल के साथ मिलेगा आपको ब्लू। रोटरी नोब मिलता है आपको क्रोम इंसर्ट फीचर के साथ। सेंटर कंसोल पे आपको पोजिशनिंग मिलती है। यहाँ पे है ग्लॉसी ब्लैक इंसर्ट। फ्रंट पे मिलता है आपको आर्मरेस्ट लेदर इंसर्ट के साथ। यहाँ पे भी आपको रेड स्टिचिंग का काम देखने को मिल जाएगा। इसको उठाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा स्पेस मिल जाता है आपको, और इसको आप खोल भी सकते हैं स्लाइड वे में। टाटा नेक्सॉन की तरह आपको यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा स्पेस मिल जाता है, आप देख सकते हैं। डीप स्टोरेज स्पेस मिलता है। इधर से आप इसको ऐसे बंद कर सकते हैं और खोल सकते हैं। फ्रंट आर्मरेस्ट को आप स्लाइड नहीं कर सकते, इस तरीके से आप बंद कर पाएंगे और इसको भी ऐसे आप बंद कर सकते हैं। हैंड ब्रेक मिलती है आपको लेदर इंसर्ट के साथ। यहाँ पे क्रोम टिप का काम, यहाँ पे पियानो ब्लैक फिनिश। इधर आपको कोई भी लगेज हुक का फीचर नहीं मिलता। ये इसका स्पीकर की प्लेसमेंट। डैशबोर्ड पर मिलता है आपको ट्वीटर, ऑटो अप या ऑटो डाउन का फीचर मिलता है आपको एंटी पिंच के साथ। इलेक्ट्रिकली एडजस्ट एंड ट्रैक कर पाएंगे आप ORVMs को। और ये है इसका इल्यूमिनेशन लुक। व्हाइट कलर की इल्यूमिनेशन लाइट का फीचर मिलता है आपको बटन्स पे। ऐसा देखिएगा इसका कैबिन। यहाँ पे मिलेगा आपको 8 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम। आइए इसका रिवर्स गियर लगा के देखते हैं। ऐसी मिलेगी आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा की क्वालिटी। इधर से आप स्टैटिक गाइडलाइंस को ऑन या ऑफ भी कर सकते हैं। डायनेमिक गाइडलाइंस का फीचर नहीं मिलता। ब्राइटनेस या कंट्रास्ट लेवल को भी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं इन सेटिंग्स के थ्रू।
कई सारे फीचर्स मिलते हैं आपको इधर, Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth, radio, USB को सपोर्ट करता है ये। एंड कई सारी सेटिंग्स भी कर सकते हैं आप। थ्री डी साउंड बाय अर्कमीज का फीचर मिलता है आपको इस वेरिएंट में। ये व्हीकल सेटिंग, इधर से भी आप रियर व्यू कैमरा को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। ड्राइविंग इको, इधर मिलती है आपको कई सारी information, eco scoring, trip report भी आप इधर से पा सकते हैं। And eco coaching. Total four speakers and two tweeters का फीचर मिलता है आपको इस वेरिएंट के साथ। तो ये सब फीचर्स मिलते हैं आपके इस टच स्क्रीन यूनिट से। आइए गाड़ी को बंद कर देते हैं। कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती है। ये इसकी डोर हज़ार वार्निंग। आइए इसका फ्यूल लिड खोल के देखते हैं। यहाँ पे मिलता है आपको फ्यूल लिड, फोर्टी लीटर्स की मिलती है आपको यहाँ पे फ्यूल टैंक कैपेसिटी। एक बारी में आप चालीस लीटर्स का पेट्रोल डलवा सकते हैं। यहाँ से खोल सकते हैं आप इंजन बोनेट को। यहाँ पे मिलती है आपको डैम्पनिंग, जो इधर भी देखने को मिल जाएगी। अंडर इंजन कवर का फीचर नहीं मिलता। और सामने देखने को मिल रहा है वन लीटर का turbo petrol engine, B S six stage two compliant engine है ये, जो है थ्री सिलेंडर इंजन जो प्रोड्यूस करता है नाइन्टी नाइन बी एच पी की पावर one sixty N M torque के साथ। अगर आप सी वी टी लेते हैं उधर आपको टॉर्क लेवल मिलेगा कम वन फिफ्टी टू का। कंपनी माइलेज क्लेम करते हैं ट्वेंटी पॉइंट फाइव की for the manual and eighteen point two for the C V T, जो मैग्नाइट से बेहतर है। दूसरा मिलता है आपको वन लीटर का naturally aspirated petrol engine. Figures आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर। उधर मिलता है आपको ए एम टी या five speed manual gear box. तो कैसी लगी आपको Renault Kiger, कमेंट्स में बताइए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.